हलो दोस्तों कैसे हो आज हम बात करेंगे गुरुनिती 2023 के अंदर बोटनी का जो सेकिंड यूनिट है उसके बारे में डिसकसिन करेंगे आज हम लोग डिसकसिन करने वाले हैं सेल बायलोजी के सेकिंड पोर्शन जिसका नाम है सेल साइकल एंड डिविजन ठीक है आओ देखें कोशन नमबर वन पहला कोशन है अर्द सुत्री विबाजन पहले कोशन की बाद अपने इस में करेंगे और पहला कोशन जो है यह अपने पास में है अर्द सुत्री विबाजन कहां होता है मिवसिस टेक प्लेस इन मिवसिस और माइटोसिस हम लोग जानते हैं दो टाइप के सेले डिविजन हों करते हैं mitosis जो है वो हमारी body की almost cells के अंदर होता है जब हमारी body के अंदर growth होती है जब हमारी body के अंदर repairing होती है वर्धी होती है, मरमत होती है उस time पर होने वाला जो विवाजन है जो division अवो कौन सा होगा? mitosis होगा लेकिन याद अगर sexual reproduction हो रहा है और sexual reproduction के अंदर जो higher plants है, जो higher animals है वो gamet का formation कैसे करते हैं? meiosis से करते है तो वो cell जो meiosis करे उसे क्या कहा जाएगा? उसे कहा जाएगा meocyte याद अतना meocyte कोन है? meocyte है gamet mother cell और याद अतना meocyte हमेशा to one होता है meocyte is always deployed तो meocyte कोन है? meocyte is a cell which represents meiosis तो अपन कह सकते हैं कि बताओ meocyte किस में होगा? क्या gamel में होगा? megaspore में होगा? megaspore mother cell होता तो हम इस cancer यह कर सकते थे पर megaspore तो meocyte के बाद बनता है तो हम कह सकते हैं meocyte का मतलब होता है meocyte का मतलब होता है meocyte का मतलब होता है cell तो वो cell जो meiosis करे उसे बचो आप लो क्या कहोगे meosite कहेंगे आगे देखे इसके बाद में second question सुत्र युगमित समझात गुनसुत्रों के युगम द्वारा बनाए गए समिश्र को क्या कहा जाता है the complex formed by a pair of synapsed homologous chromosome is called तो यार रखना इस बात के बारे में जैसे मालो आपके पास में यू यह बचो यहाँ पर एक क्रोमोजोम है और यह आपके पास में दूसरा क्रोमोजोम है यह दो क्रोमोजोम जो है आपस में homologous chromosome है homologous chromosome वो होते हैं जिनकी structure आप बचो कह सकते हैं एक जैसी होती है हम लोग अपर फादर सेρέ थाह टो यहाँ रखना हम कह सकते हैं कि जायगो टीन के अंदर होमो लोग अउस स्क्रोमोजों एक दूसरे के पास पास में आते हैं और पेर बनाते हैं ठीक है तो 뛰 जो बछो Hier यहाँ पर पेर है इस पेर को आप लोग क्या कहोगे बाइविलेंट कहेंगे बिल्कुल सही है याद अतना वो जो पेर होगा उसे आप लोग कह सकते हैं बाइविलेंट या इसे बचों आप लोग कह सकते हैं टेट्राड तो याद अतना टेट्राड बाइविलेंट और पेर इ यहको अगर क्रोमोजूम है तो बता वोत पेर कितने बनेंगे टेन हैबीन इन đेग क्रोमोजूशन Katy में कि यहा पर कोशन की बात रहें तो हम सिर्फ कोश्चन सैनल करने हमारा मंदा नहीं है हमारा मंदा है आपका topic तयार करवाना आगे देखें answer यहाँ पर bivalent है exonim की बात अपन यहाँ पर करें exonim जो है अपन कह सकते हैं यह तो different चीज होती है जो cilia flagela है eukaryotic cell के अंदर उसके अंदर cilia flagela में cell membrane के अंदर जो 9 plus 2 या 9 plus 0 content होता है उसे आप लोग कहोगे exonim equatorial plate यह तो metaphase में है जहाँ पर सारे के सारे क्रोमोजोम एक ही equator की उपर arrange हो जाएंगे और kinetocore कहाँ पर होते हैं यह तो बचो क्रोमोजोम के अंदर इस तरीके से plate like structure होगती है ठीक है तो याद अदिखना the complex formed by a pair of synapsed homologous chromosome homologous chromosome का यह जो पेर है उसे बचो आप लोग क्या कहोगे by violent कहोँगे तो answer बताओ यहाँ पर कोण सा हो गया answer यहाँ पर हो गया number one ठीक है आगे देखते इसके बाद next question number three चित्र में कोशी का विबाजन की एक अवस्था दर्साई गई है अवस्था की सही पहचान और उसकी सही विशिष्ठता को चुनिये a stage in cell division is shown in the figure select the answer which gives correct identification of the stage with its characteristics सबसे पहरे डाग्राम को देखें यहाँ इस डाग्राम के अंदर आप लोग देख रहे हो यहाँ पर इस तरीके से दो नुकलियस है अगर यहाँ पर नुकलियस दो है इसका मतलब यह हो चुका है कि केरियो काइनेसिस जो है वो complete हो रहा है और केरियो काइनेसिस की last stage का नाम होता है आप कह सकते हैं तिलो फेज तो आप क्या कह सकते हैं यह तिलो फेज है एंडो प्लास्मिक रेटिकुलम एंडो नुकलियोलस नोट रेफोर्मड नुकलियर एनवलप रेफोर्मस गोलजी कॉंपलेक्स रेफोर्मस बिल्कुल तो यह अंतियावस्ता है और इस अंतियावस्ता में आप लोग क्या कहोगे एंडो प्लास्मिक और केंद्री का अभी दुबारा नहीं बनते नहीं होने से गलत हो गया केंद्र के आवरण दुबारा बन जाता है बिल्कुल सही बात है गोलजी समिसर भी दुबारा बन जाता है बिल्कुल सही बात है तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया तीसरे में आंसर बताओ तो यहाँ पे कौन सा होगा तीसरा होगा आगे देखें तो कैसे पता लगा कि यह टिलो फेज है आप डाइगराम देखें एक सेल उसमें दो नुकलियस दो नुकलियस देखो देर देरे बचो यहाँ पर यह जो आप देख रहें न इर्रेगुलर शेप में इस इर्रेगुलर शेप का मतलम है कि नुकलियस यहाँ पर बन रहा है और अगर नुकलियस बन रहा है तो बताओ वापस से नुकलियर मेंब्रेन, ER, गोलजी बोडी, नुकलियो, लस यह सब रीफोर्म कौन सी फेज में होते हैं? यह सब होते हैं टिलो फेज में नेक्स्ट कोशिका नुमबर 4 यदि DNA की प्रानमभिक मात्रा 2C है तो कोशिका चकर की किस अवस्ता में कोशिका में DNA की मात्रा 4C होती है? देखे, थोड़ा सा बचों मैं इस कोशिका के अंदर आपको दो तिन बाते और बताना चाहूंगा वो दो तिन बाते ये बताना चाहूंगा ये C, 2C और 4C क्या चीज़ होगा करती है? जैसे मालो आपके पास में कोई हैपलोईड सेल है सेल कौन सी है हैपलोईड? हैपलोईड सेल के अंदर DNA की जो कंसंट्रेशन होती है उसे कहा जाता है C तो बताओ हैपलोईड सेल में कितना DNA मानते हैं? C अगर आपके पास कोई डिपलोईड सेल है तो डिपलोईड सेल में DNA की जो कंसंट्रेशन है देखो N सेल में कितना मानते हैं? C तो 2N में क्या होता है? क्रोमोजोम डबल हो जाते है तो DNA भी क्या हो गया? डबल हो गया तो 2-1 cell में कितना DNA मानेंगे? 2C याद इतना almost cell के बारे में अगर हमें कहा जाए तो almost हम कौन से cell मानते हैं? 2-1 ही मानते है अब अगर ये N cell अपनी S phase में आती है तो S phase में DNA कितना हो गया? डबल? तो C से 2C लेकिन अगर 2-1 cell अपनी S phase में आती है तो बताओ DNA 2C से कितना हो गया? 4C हो गया तो याद अपना S phase में DNA की कंसेंटेशन क्या होती है? डबल हो जाती है कोशन में दे रखा है कि during which phase of cell cycle amount of DNA in a cell remain at 4C तो बताओ अगर 4C यहाँ पर DNA है इसका मतलब यह कौण सी cell के बात कर रहा है 2-1 cell के बात कर रहा है और वो भी कौण सी phase में है? S phase में sequence आपको पताओ ना चाहिए पहले G1 S G2 और बताओ G2 के बात में क्या आती है? M phase आती है S phase में DNA क्या हो गया? डबल हो गया 2C से कितना हो गया? 4C तो S में कितना रहेगा? 4C G2 में कितना रहेगा? 4C और आगे भी बताओ कितना रहेगा? 4C जब यहाँ पे cytokinesis होगा तो वापस 2C हो जाएगा तो इस कांसर देखो क्या है? G0, G1 नहीं वहिया इस कांसर आपका जाएगा कौन सा? G1 and S तो G1 यहाँ पे नहीं हो पाएगा Only G2 Only G2 नहीं Only G2 नहीं G2 के बाद भी देखो यहाँ पे M फेज में Almost 4C रहेगा तो आँसर इसका कौन सा हो गया? 4th option यहाँ पे हो गया ठीक है प्यारे प्यारे बच्चो तो मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आपको DNA के बारे में कहा जाए तो C Concentration of DNA Is present in haploid cell 2C Concentration of DNA Is present in diploid cell ठीक है हploid में क्या होता है? C से 2C और diploid में कितना होगा? 2C से 4C S phase में DNA डबल हो जाता है तो उसके आगे DNA डबल रहेगा S phase के पहले replication ही होगा तो DNA वह रहेगा डबल नहीं होगा तो मेरे ख्याल से इसमें कोई धिकत नहीं आपको समझ कियोंगे आंसर बच्चो यहाँ पे कौन सा आगया? Fantastic 4 आगे Next question number 5 कोशिका चकर के S प्रावस्ता में क्या होता है in S phase of the cell cycle amount of DNA के बाद दे रखिए क्रोमोजोम के बाद दे रखिए सबसे पहले आप concept देखे यह बच्चो आपके पास यह क्रोमोजोम है यह A क्रोमोजोम है और इस क्रोमोजोम के अंदर अगर आप condition देखे तो आप यह मान के चले यह होता है DNA यह आपके पास A क्रोमोजोम बताओ A क्रोमोजोम में कितने DNA है एक DNA है जब इस क्रोमोजोम के अंदर जब इस क्रोमोजोम के अंदर आप कह सकते हैं replication होगा तो replication ऐसे होता है एक DNA पहले से था और बताओ यहाँ पर एक DNA और क्या आ गया दूसरा भी आ गया यहाँ पर आ गया दूसरा DNA तो बताओ रेप्लिकेशन हो गया अब आपके पास में यह जो आप देख रहे हैं अब यह जो आपके पास में आप देख रहे हैं ये चीज़ देखे आप ये क्या है आपके पास में एक रोमोजोम है ये आपके पास में एक रोमोजोम है और इस क्रोमोजोम है देखो DNA जो है बचो वो क्या हो गया डबल हो गया बताओ यहां पे DNA क्या हो गया आप कह सकते हैं DNA यहां पे double हो गया देखो एक DNA पहले यह था एक DNA यहाँ पर और आ गया तो amount of DNA double in each cell मतलब S phase में DNA की जो amount है वो double हो जाती है S phase में ठीक है amount of DNA remain same in each cell क्या S phase में amount of DNA same रहेगी नहीं भई, S phase है DNA begin replication तो DNA की concentration क्या हो जाएगी double हो जाएगी chromosome number increased no chromosome पहले भी एक था chromosome अब भी एक ही है बस इसके part दो गए, chromosome तो एक ही है amount of DNA reduce अरे नहीं भई, amount of DNA double होता है, तो बताओ इसका बच्चो correct answer कौन सा आवे है first option इसका correct answer है आओ आगे देखे recombinance enzyme अर्ध सुत्री विवाजन की किस सवस्ता में आवशक है the enzyme recombinance is required at which phase यादकना recombinance enzyme जो होगा, this enzyme is responsible for crossing over, बताओ इस enzyme का बच्चो function क्या है इस enzyme का function crossing over है, इस enzyme का function क्या है, crossing over और बताओ crossing over कौन सी phase में होगा crossing over होता है pecaitin में तो pecaitin के अंदर crossing over होता है और उस crossing over के लिए बताओ आप कौन सा enzyme चाहिए होता है recombinance enzyme चाहिए होता है, आगे देखे निमन लिखित में से कौन सा कतन सत्य है which of the following statements is true in tillow phase that nuclear membrane begin to form tillow phase के अंदर जो nuclear membrane है वो आप कह सकते हैं वापस बनना शुरू हो जाती है तो बिल्कुल सही बात है यादखना प्रोफेज में जो होता है उसका opposite किसमे होगा tillow phase में tillow phase को आप लोग कहोगे reverse pro phase pro phase में nuclear membrane disappear होई थी यहाँ पर nuclear membrane reappear होती है इन प्रोफेज प्रोफेस में याद अकना क्रोमेटिन फाइबर से किसका फॉर्मेशन हुआ था क्रोमोजोम का तो कंडेंसेशन तो पुरा हो गया उसके बाद में किस बाद का कंडेंसेशन एक बार यह होता है है इन एनाफेस दे क्रोमोजोम स मूव टो दे इसंडल Incredale इक्वेटर एनाफेस में क्रोमोजोम जो है वो आप कह सकते मूव टू इस्पिन dips एक्वेटर नौन हक्षान कि इलाना इना फिस में क्या होगा क्रोमोजों जो वो पॉल की तरफ जाते हैं यह माननों क्या है आपके सामने माननों यहांपर सेंट्रोस है आई है इस तरी केजिए याद करो Pat吗 Also wasn't का मूह करेंगे कुरु लो मूह करेंगे पूल की तरफ ऐसे ऐसे तो एक्वेटर पर नहीं जाएंगे बलकि पोल के तरफ जाएंगे आंसर इसका कौन सा हो गया ट्री पूछा है आंसर इसका बच्चो कौन सा हो गया फर्स्ट ऑप्शन हो गया नेक्स्ट कोशन नमबर एट सही विकल्प चुनिये सलेक्ट दे करेक्ट ऑप्शन कोशन हो चाहे जिंदगी हो विकल्प हमेशा सही चुने सादान रहे सतर्क रहे देखे सलेक्ट दे करेक्ट ऑप्शन सिनेप्सिस एलाइन होमोलोगस क्रोमोजोम देखो होमोलोगस क्रोमोजोम जो है दोनों होस्कों मिलते हैं एक दूसरे के प Aye हमां बनाता हूँ ये होमोलोगोस क्रोमोजोम करके अरहें क्रोसिंग और कर रहे हैं यह वोगता पयाइटीन में फिर दूर दूर जाने की क्योशिश करते हैं बन गया एक्स यह होता है डिप स्पास आना यह कहां पी होता है जाइगोटीन में होता है फिर यहाँ पर है synthesis of RNA and protein तो देखो RNA protein का synthesis कहाँ पर होता है यह रहा जी टू फेर्ज में होगा action of enzyme recombinase अभी भी बात आगी ना बार बार देखो गुम गुम के वो ही question आते है exam के अंदर कुछ नए exam में नहीं आता बहुत कम देखने को मिलता है action of enzyme recombinase तो recombinase का function है crossing over crossing over कहा होता है पिकाइटिन में centromere do not separate but chromatids move towards opposite pole यह आप बच्चों कहा सकते हो क्या होता है देखें इस तरीके से मानलो आपके पास में chromosome है chromosome कहा पर जा रहा है पोल पे जा रहा है chromosome अगर पोल पे जा रहा है तो बच्चों यह anaphage first है तो यह anaphage second के अदर anaphage first में क्या होता है anaphage first में a chromosome जाता है उपर a chromosome जाएगा नीचे पर anaphage second में a की chromosome हो तो उसको तूटना पड़ता है तो याद रहता है इस cancer कोंड सा हो गया d के अंदर d में आप लिलो anaphage anaphage first यहाँ पर आ गया centromere do not separate but chromatids move towards centromere पर्थक नहीं होते है किन्तु chromatids वीपरित धुरूओ की तरफ गती करते हैं यह पने सामने है तो बच्चों अगर हम इसकी matching करना चाहिए तो 2, 3 उसके बाद में 5 2, 3 2, 3, 5 और इसका अपने पास में क्या आ गया 4 तो correct answer बताओ इसका कुण सा आ गया 3rd answer आ गया देखिए इस matching वाले question के अंदर आपको बच्चों बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा main चीज यहाँ पर यह है कि anaphage first में क्या होगा और इनाफेज second में क्या होगा इनाफेज first में तो homologous chromosome का separation होता है दो chromosome जो homologous है दूर दूर चले जाते हैं और इनाफेज second में एक ही chromosome में splitting होती है जिसे दो chromosome बन जाते हैं और वो opposite pole की तरफ जाते हैं 9th अर्द सुत्री विवाजन की गटनाओ को सही करम में व्यवस्थित कीजिए arrange the following events of meiosis in correct sequence crossing over कौन सी phase में होगा पेकाइटीन में synapsis कौन सी phase में होगा जाइगोटीन में termalization कौन सी phase में होगा diakinesis के अंदर होगा disappearance of nucleolus nucleolus जो है वो disappear हो गई तो आप यह कह सकते हो यह कौन सी phase में होगा यह आपके होगा प्रोफेस के बिल्कुल last के अंदर आउव मेचिंग करते हैं पहले इसमें आएगा जाइगोटीन मतलब B पहले भी आना चाहिए यह रहा B B के बाद में आएगा पेकाइटीन P मतलब A तो B के बाद में आएगा A ही रही है फिर उसके बाद में क्या आएगा Terminization of cashmeta तो आपका इसमें आ गया B, A, C और D ठीक है यह देखो बच्चों अपने पास में एक correct यहाँ पे क्या है sequence है तो 9th में बतावांसर आप यहाँ पे क्या दोगे 4th option दोगे यह बिलकुल last में होता है समझ गए यह पने सामने condition है आगे देखे 10th खेत से लाए गए एक पादप बच्चों खेत में बात करें A cell at tillow phase stage is observed by a student in a plant brought from the field he tells his teacher that this cell is not like other cell at tillow phase stage there is no formation of cell plate and thus the cell is containing more number of chromosomes as compared to other dividing cells this would result in खेत से लाए गए एक पादप कोशिका में एक विद्यारती द्वारा अंतियावस्ता देखी गई वह अपने सिक्षक से कहता है कि यह कोशिका जो है यह कोशिका अंतियावस्ता पर अन्य कोशिकाओं से बिन्द है इसमें कोशिका प्लेट नहीं बनती और इस कारण कोशिका में अन्य विबाजन वाली कोशिकाओं के पिक्षा अधिक गुर्ण सुत्तर है इसका परिणाम क्या होगा सिरी सी बात तमच केरियो काइनेसिस हो गया नुकलियस का डिविजन हो गया उसके बाद में साइटो प्लाजम का डिविजन नहीं हुआ तो सेल तो रे गई एक और नुकलियस का होगे एक से जादा ये जो आपके सामने प्रोसेस आप देख रहे हो इसे बच्चों कहा जाता है पोली प्लोईडी बहु गुणीता तो पोली प्लोईडी में आप लोग क्या कहोगे कि नुकलियस का डिविजन हो जाता है लेकिन साइटो प्लाजम का डिविजन नहीं हो पाता जिस कारण से एक सेल में नंबर ओफ नुकलियस क्या होते हैं आसर इसका यहाँ पे कौन सा है नंबर वन 11 बेच अनॉस्मेंट 2023 और 2024 आप लोगों के सुनरे भविश्य के लिए देखिये सुनरी स्लाइट टार्गेट कोर्स जो है वो 6 एपरिल से स्टार्ट हो रहा है इसमें वो बच्चे बेटेंगे जो 12 पास कर चुके है फाउंडेशन कोर्स जो है वो फाउंडेशन कोर्स 11 का भी होता है और 12 का भी होता है 11 में 11 का पढ़ाते है 12 में 12 का पढ़ाते है और यह जो है वो 1st base स्टार्ट का हो रहा है 6 अपरिल में हो रहा है 2 in 1 इस बात का मतलब अचो यह है अगर आपने 11 क्लास के अंदर वो नहीं किया जो आपको करना चाहिए था या फिर आप सोच रहे हो कि मैं और बेटर कर सकता था और वो किया जो आपको नहीं करना चाहता था तो आप कह सकते हैं कि हम यहाँ पर 12 क्लास के अंदर आपको एक ही साल में पहले 11 भी पढ़ाएंगे बाद में बाद भी पढ़ाएंगे आपको 11 और 12 जो है उसको पुराम क्या करेंगे टीच करेंगे एक ही साल के अंदर और टारगेट लेवल तक टच करेंगे मतलब मालो आपने 11 कर लिया और आपके दिवाग में है कि मैं 11 क्लास में नीट की प्रिपरेशन कर रहा था लेकिन मैं वो फाइनल टच नहीं दे पाया कहीं ने कहीं किसी ने किसी मोड़ पे कुछ गलतिया रह गई तो आपके पास एक और लास्ट चांस है 12 में आप 2 इन 1 बेच जोईन कर सकते है इस 2 इन 1 बेच के अंदर हम आपको 12 क्लास के अंदर 11 प्लस 12 दोनों पढ़ाएंगे नीट की प्रिपरेशन के लिए और आपका सेलेक्शन कोई नहीं रोग सकता बस मैनत होने चाहिए इसके बाद में प्री फाउंडेशन और एंडी के बेचेश देखो आपके सामने है यह अपने स्टार्ट हो रहे है तो मैंने देखो अपने पास बेचेश जो अच्छ है अप्रिल से स्टार्ट हो रहे है कि सेल्सी के सेंटर सीकर अलवर जैपुर और जैपुर टू यह अपने पास में चार सेंटर है जहाँ पे class चलती है जहाँ पे classroom भी है बच्चों को पढ़ाते भी है और बच्चों के test भी लेते है तो यह classroom भी है और यह test भी होते है सिर्फ test center की बात के तो जोध़पूर दिली हिसार ये अपने पास में 5 ऐसे center है जहाँ classroom तो नहीं है लेकिन बच्चा चाहिए तो क्या कर सकता है टेस्ट दे सकता है ये आपके सामने है इसके बाद में 11. कोशिकाओं में समसुत्रन के दुरान निम्न में से कोल सा लक्षन नहीं पाया जाता which of the following is not a characteristic feature during mitosis in somatic cells तो somatic cell में अगर मालो mitosis चल रहा है तो क्या नहीं होगा ये बता रहा है disappearance of nucleolus याद करो बचो pro phase जो आ करती है इस pro phase के last के अंदर जो nucleolus है वो disappear हो जाती है chromosome movement अर बचो chromosome movement करता है कौन सी phase में करता है इना phase में करता है synapsis जो है ये बचो mitosis में नहीं होता बलकि किस में होता है meiosis में होगा spindle fiber जो है ये तो आप कह सकते है pro phase के last बना शुरू जाते हैं और होते हैं तो synapsis का जो process है ये बचो आप कह सकते है mitosis के अंदर नहीं होता बताओ सिर्फ ओडशिप किस में होता है meiosis में होता है तो आप कह सकते हैं इसमें तरेक्टान से को जो सा होगे third option हो गया CLC के center अच्छा बात अपने हो गए थी है आगे देखे इसके बार तरकू रूपी तन्तू लगते हैं spindle fiber attach on to इस तरह किसे देखे आप यह मालो बच्छो अपने पास यह क्रोमोजोम आप देख रहे हो इस क्रोमोजोम के अंदर यह जो अपन देख रहे हैं इसे कहा जाता है centromere इसे क्या कहोगे centromere और centromere के इस तरफ और इस तरफ यह देखो आप यहाँ पर plate like structure दो देख रहे हैं कािनेटो ओठ है यह क्या है काइनेटो ओठ है spindle fiber जो होगा वो spindle fiber आप कह सकते attach कहाँ पर होगा काईनेटो ओठ से attach होगा तो बताओ spindle fiber जो है उन दोनोद तरफ के काईनेटो ओठ से attach होते हैं आगे डेखे आगे condition देखते है next की इसके विभाजन में जीन विनिमें कि सबस्ता में आरंभ होगा इन मियोसिस क्रोसिंग ओवर इस इनिशियेटेड एट देखो बच्छों वही कोशन आ गया मैंने बताया था आपको क्रोसिंग और बताओ कौन सी स्टेज में होगा अपन कह सकते हैं टकाय टीन में होगा बचो याद दूसरा कौन सा होता है जो मदर से आता है ये दोनों होमोलोकस पर बोजोम एक दूसरे की तरफ टफू टफू पास पास आते हैं और क्या करते हैं सिनेप्सिस करते हैं पेकाय टीन में क्या करते हैं क्रोसिंग ओवर डिपलोटीन में क्याज मेटा बनाते हैं और डायकानेसि स्मझ गए यह पने सामने कंडिशन है कि नेक्स तुसकार सा होगे अपने पास में फ़ोट ओप्शन हो गया कि आगे देखे इसके बाद में देखे इस कोश्चोन के अंदर भी आपको क्या पुछा गया है इस कोश्चिन के अंदर बचो याद इतना डीने सिंथेसिस का पूचा है डीने का संस्लेशन पूचा है इसको कहा जा सकता है एक्जाम में रेप्लिकेशन कई बार कोशन रेप्लिकेशन के नाम से आता है तो बताओ डीने का संस्लेशन मतलब रेप्लिकेशन कों से अवस्ता में होता है आप कह सकते हैं ऐस अवस्ता में होता है Question No. 15 Column 1 में दी गई अडशुत्री विवाजन की विबिन अवस्ताओं का Column 2 में दिये गए उनके विशिश लक्षनों के साथ मिलान कीजिए तथा नीचे दिये गए कूट का परियोग कर सही विकल्प का चेन कीजिए Match the stage of meiosis in column 1st to their characteristic feature in column 2nd and select the correct option using the codes given below तो देखो आपके सामने column 1st भी है और column 2nd भी है Pairing of homologous chromosome वह बात पहले बात की थी अरे भाईया जोड़ा बनना हलागे जोड़ा तो नसीबों से बनता है पर बनता कहां पर है जाइगोटीन के अंदर मैं किस जोड़ी के बात करा हूँ क्रोमोजोम के जोड़ी के बात करा हूँ भाउक नहों आगे देखे तो Pairing of homologous chromosome कहा होता है यह आप कहा सकते है जाइगोटीन में Terminalization of casmeta कहा होता है अभी बात की थी Diakinesis में होगा Crossing over Crossing over का मतलब जानते हैं दोनों क्रोमोजोम का एक दूसरे के ऊपर चड़ जाना बताव क्रोमोजोम ऊपर क्यों चड़ते हैं इसको बोलते है और लेपिंग करना और लेपिंग क्यों होती है ताकि वो exchange कर सके इस जीन को इस क्रोमोजोम में बहुज़ देंगे और इसके इस gene को इस chromosome भेज़ देंगे तो gene का exchange होना इसे बचो आप लोग क्या कहोगे crossing over कहोगे यह होगा प्रिकाइटीन में फिर इसके बाद बचो यहाँ पर है chromosome aligned at equatorial plate यह बचो metafase में होगा ठीक है तो इसका आप कहोगे आप 3 4 2 1 3, 4, 2, 1 1, 2 का 4, 4, 2 का 1 बता बचो आपसर यहाँ पर कौन सा हो गया आपसर यहाँ पर हो गया आपका 4th option तो पंदरवा question में correct आपसर बचोंब लोग यहाँ पर क्या देंगे 4th option देना चाहेंगे 16 जब कोशिका में DNA प्रती कृतियन द्विशाक रुक जाता है तब किस जाच बिंदू को फरभावी रूप से सक्रियत करना चाहिए when cell has installed DNA replication fork which check point should be predominantly activated देखें checkpoint का मतलब यह होता है कि अगर कुछ गलतिया हो गई है तो अभी भी उसको सुदानने का मोका अपने पास में है ठीक है जैसे आप लोग यहाँ पर कह सकते हो एक होती है G1 face G1 के बाद में S face S face के बाद में G2 face G2 face के बाद में M face यह तो बचो sequence है याद अटना G1 और S face के बीच में यह होता है आपका first checkpoint और देखो क्योंकि first checkpoint G1 और S के बीच में है तो आप इसको oblique S first checkpoint S और G2 के बीच में कोई checkpoint नहीं होता G2 और M के बीच में होता है second checkpoint और देखो बचो क्योंकि second checkpoint G2 और M के बीच में है तो आप इसे G2 oblique M भी कह सकते हैं so second checkpoint is present between G2 and M phase so we can say it G2 oblique M checkpoint ठीक है अब मालो G1 में अगर कोई काम नहीं हुआ अगर आप तो यह कह दिया जाएं मालो कि G1 में अगर मालो बच्चों कोई काम नहीं हुआ तो उसका पता कहा लगाएगा first checkpoint में अगर इसको G1 से S में जाना है तो first checkpoint को pass करना पड़ेगा पर अगर मालो कोई काम S phase में नहीं हुआ तो S phase में काम नहीं होने पर वो G2 phase में जा सकती है क्योंकि इनके बीच में कोई check करने वाला नहीं है पर G2 से जब वो M में जाएगी तो इसको second checkpoint cross करना पड़ेगा तो second checkpoint के अंदर क्या होगा S में होने वाले काम और G2 में होने वाले काम S के सारे functions और G2 के सारे functions जो है उनको recognize किया जाएगा तो अपन कह सकते हैं कि अगर मालो S phase में replication देखो replication fork का मतलब यहाँ पर यह है कि जब DNA का replication होगा तो उसकी दोनों chain इस तरीके से आप कह सकते हैं unwind हो जाती है खुल जाती है यूँ इस तरीके से ठीक है तो देखो यहाँ पर replication fork बन गिया replication fork कब बनता है जब replication करना है replication कोंड सी phase में होगा S phase में होगा अगर S phase में replication fork नहीं बना replication fork नहीं बना तो replication में नहीं हुआ इसका मतलब इसका पता कब लगेगा first checkpoint में, second checkpoint में second checkpoint में बताओ नाम क्या इसका G2 oblique M तो इस cancer कोंड सा होगे आपका first हो गया समझगे तो बचो 16 में हम यहाँ बताओ correct answer क्या देंगे first option देंगे इसके बाद next आगे बात करते हैं जिवानों में DNA परती करतियन कब होता है DNA replication in bacteria occurs in जैसे ही बच्चे के सामने DNA replication का नाम आता है तो बच्चा सोचता है कि replication पूछा है कितना easy question दिया है हमारे तो बेस्ती कर दी S phase है अन्य बबलू answer गड़त हो गया ये तो देख replication किसकी बात कर रहा है अगर bacteria लिखावा है अगर prokaryotic cell लिखावा है तो bacteria में और prokaryotic cell के अंदर S phase होती नहीं है बेक्टरिया में prokaryotic cell के अंदर mitosis ही नहीं होता नहीं तो G1 है न S है न G2 है न प्रोफेज न मेटाफेज है ये सब कुछ नहीं है तो याद अतना वात हो आप कह सकते हैं binary fusion है division से पहले जब time मिलेगा तब DNA का replication कर लेगी तो आप कह सकते हैं कि bacteria में DNA का replication कब होता है within nucleolus अरे भाईया जब nucleus ही नहीं है तो nucleolus कहां से आएगा जब दुलाई नहीं है तो गोड़ी का क्या करेंगे prior to fusion ये बचो बिलकुल सही है जब वो bacteria division करेगा fusion करेगा तो उससे पहले बताओ वो क्या करेगा DNA का replication कर लेगा just before transcription transcription से पहले वो replication करेगा इस बात की कोई guarantee नहीं है हो सकते है बचो replication हो जाए अब उसके बाद में उस पार्ट का transcription हो या नहीं हो मतलब assume कर सकते हैं during airspace अरे airspace तो भाया bacteria में होती नहीं है तो बताओ इसका correct answer कोण सा आ गया second option इसका आप कह सकते correct answer है next question number 18 आओ देखे एनाफेस प्रमोटिंग कॉंप्लेक्स APC जनतु कोशिका में समसुत्री विभाजन के सुचारू रूप से होने के लिए आवश्यक protein degradation machinery है यदि मानो कोशिका में APC तुटी पूर्ण है तो निम्न में से क्या होगा एनाफेस प्रमोटिंग कॉंप्लेक्स APC is a protein degradation machinery necessary for proper mitosis of animal cell if APC is defective in a human cell which of the following is expected to occur सिद्धी सी बात बचो एनाफेस में जो कुछ भी होता है एनाफेस में आप लोग क्या पढ़ते हो centrosome जो है जो centromere होता है उस centromere का separation होगा और centromere का separation होने से one chromosome is divided into two chromosome and both chromosomes are continuously moving towards pole एक chromosome से दो chromosome बन जाते हैं और दोनों chromosome opposite pole की तरफ जाना शुरू कर देते हैं अरे यही तो एनाफेस में है और एनाफेस को करा को रहा है एनाफेस पर्मोटिंग कॉंपलेक्स अगर इसी में गलबड़ी हो गई तो एनाफेस होगा नहीं एनाफेस नहीं होगा तो आप लोग क्या कह सकते है कि क्रोमोजोम्स will not segregate क्रोमोजोम जो है बच्चो पर्तक पर्तक नहीं होंगे अगर एनाफेस पर्मोटिंग कॉंपलेक्स काम नहीं करेगा तो एनाफेस नहीं होगा एनाफेस नहीं होगा तो याद करो एनाफेस में होता ही क्या है क्रोमोजोम के सेप्रेशन होते हैं वो नहीं हो पाएंगे 19. निम्न मैं से कौन सा विकल्प सुत्री विवाजन के दुरान होने वाली गटनाओं का सही अनुक्रम दरसाता है which of the following option give the correct sequence of events during mitosis during mitosis, भी mitosis की बाद चल दिए तो बताओ सबसे पहले mitosis में क्या होता है? प्रोफेस और प्रोफेस में क्या होता है? आप कहा सकते है, condensation होता है तो बिलकुल सही है, अभी condensation होगा उसके बाद है nuclear membrane disassembly crossing over arrangement at equator nuclear membrane disassembly प्रोफेस में condensation भी होता है और प्रोफेस में जो nuclear membrane है वो disassembly भी होती है, मतलब वो disappry हो जाता है तो nuclear membrane disassembly बिलकुल सही है भी है, crossing over गलत है कि crossing over mitosis में नहीं होता arrangement at equator ये metaphase में होता है nuclear membrane disassembly सही है crossing over नहीं होगा centromere division centromere का division होगा arrangement at equator ये कहां पे आ गया metaphase में ये दो किसके है प्रोफेस के centromere का division एनाफेस में आ गया segregation एनाफेस में आ गया उसके बाद टिलोफेस आ गया answer बचो यहाँ पे कौण सा हो गया फर्स्ट option हो गया यहाँ देखे आप third option में ये प्रोफेस है प्रोफेस के बाद में क्या है metaphase है, centromere division एनाफेस है, ये एनाफेस है ये टिलोफेस है, लेकिन देखो बचो यहाँ पर एक पॉइंट कम है कौन सा nuclear membrane disembly तो आब बताओ answer यहाँ पर कौन सा करोगे 19, question number के अंदर आप इसका answer देदोगे question number 20 युगमित समझाद गुंसुत्रों का पर्तक्रण किस अवस्ता में आरम होगा the stage during which separation of the paired homologous chromosome begins तो देखो पर पहले बात किती ना आपने कि homologous chromosome जो है उनका पर्तक्रण उनका जो segregation है वो start कौन सी phase में होगा तो आप कह सकते है diplotine गलत बिलान का चेन कीजिए select the incorrect match submetacentric chromosome बिलकुल आप कह सकते हैं कि submetacentric L shape ही होता है submetacentric में क्या होता है एक arm कैसी होती है इसकी log एक arm कैसी होती है short तो बताओ एनाफेस में किस तरीके से हो जाएगी ऐसे देखो L बन गया इसके बाद यहाँ पर है polyteen chromosome उसाइट ओफ एमफिबियंस polyteen chromosome यह बचो आपके पास में एक giant chromosome है अगर आप condition देखिए इसके अंदर तो आप कह सकते हैं कि polyteen chromosome जो है वो amphibians में बचो नहीं हुआ करते हैं उसाइट में नहीं होते हैं यह बचो saliva gland में होते हैं इसक पर हमाँ करते हैं एलोसोम sex chromosome को बोलते हैं lambraze chromosome diplotene phase में के अंदर बनते हैं और bioavailant के form में हैं तो बचो गलत आपको यहाँ पूचा है तो बताओ 21 में आप आप से क्या दोगे इसका 21 में आप इसका आप से दोगे second option ठीक है बचो polyten chromosome और lambraze chromosome दोनों को कहा जाता है giant chromosome यह काफी large size के chromosome हुआ करते हैं तो आप कह सकते हैं यह क्या है यह बचो आपके सामने large size के chromosome है यह giant chromosome है यह तोड़ाँ सा बचो NCRT के बाहर एक meter है लेकिन इतना बचो को class में करते हैं आओ आगे देखे exam में आचुका है 18 में 22 एक उपमद्य की गुर्ण सुत्र की छोटी और बड़ी बुजाव को क्या कहेंगे बचो वह बात समेटा सेंट्रिक है एक कैसी होती है long एक बचो यहाँ पर कैसी होती है आपको कह सकते हो small तो छोटी है और बड़ी है देखो बचो कोशन की खास बात क्या है पहले आपको छोटी पुछ लिए और बात में क्या पुछी है आपको इसके अंदर बड़ी पुछी है तो छोटी वाले को क्या कहेंगे P बड़ी को आप लोग क्या कहोगे क्यों कहोगे तो आअसर इसका क्यू try c तो बताऊ 22 में इसका आउनसर कोण सब गया फूर्ट अप्शन हो गया तो next इसके बाद में याद इतना बच्व शोट को पी बोलते है अई लंगर को क्यू कहते है 23 कोशी का चक्रण की अवस्ताओं का सही करम बताओ पहले क्या होती है जीवन के बाद में क्या होता है आशर कौन सा हो गया सेकेंड नॉप्शन हो गया तुन्टी थी जीजिरो प्रावस्ताओं में कोशी काए सेल्स इन जी नोट फेज याद अतना बचो अगर आप जी नोट फेज के बाद करते हो तो जी नोट फेज में क्या होगा सस्पेंड दे सेल साइकल बिल्कुल सही है टर्मिनेट दे सेल साइकल नो एक्जिट दे सेल साइकल नो बचो एक्जिट सेल साइकल से नहीं होती exit कहां से होती है G1 phase से होती है enter the cell cycle no तो यार इतना G0 phase में cell जो है एक बार suspend हो जाती है एक बार ठहर जाती है एक बार division करना रोग देती है तो इसका बचो correct answer अपने पास में कुण सा होगा first option होगा 45 अंतरावस्ता की G1 प्रावस्ता के बारे में इस सही कतन का चैन करो identify the correct statement with regard to G1 phase gap 1 phase of interface cell is metabolically active grow but does not replicate its DNA बिलकुल सही है भई बच्चो G1 phase जो है वो interface में आता है और interface आता है division phase से पहले तो गर पे शादिव्या जब हुआ करते हैं तो उससे पहले की तयारिया जो है काफी जोर सोट से चलती है तो cell को तो division करने से पहले G1 phase में काफी काम करना पड़ेगा तो बताओ metabolic ली क्या होती है वो काफी ज़्यादा आप कैसे बच्चो वो active आखरती है लेकिन इसका replication नहीं होगा DNA का क्योंकि वो तो कौन सी phase में होगा nuclear division take place नहीं भई नुकलिस का बच्चो यहाँ पर division नहीं होगा वो तो tillow phase में पुरा होगा DNA synthesis or replication no S phase में होगा reorganization of all cell component यह बच्चो कौन सी phase में होगा tillow phase में होगा तो बताओ यहाँ आप पे G1 के बारे में सही कौन सा हो गया फॉस्ट ओप्शन इसका correct answer 26 कुछ विबाजित हो रही कोशी का है कोशी का चकरन से बाहर देखो बच्चो same to same वो यह कोशन अगली साल फिर से आ गया यह गुरुनिती जो है बच्चो अगर आप डंक से देखो इसको हर एक कोशन पर फोकस करो हर एक option पर फोकस करो तो मान के चलो need 2023 का रास्ता 95% आपके लिए clear हो जाएगा लेकिन ध्यान से देखे तो वैसे मैं पुरा जो लगा रहा हूँ आप ध्यान से अगर कम देखते हो तो मैं जो लगा लगा के आपको ध्यान से दिखाने पर मजबूर कर रहा हूँ देखे 26 कुछ विबाजित हो रही कोशिका है कोशिका चकरण से बाहर निकलने के लिए बाहर निकल जाती है और काईक निश्क्रिता अवस्ता में परवेश कर जाती है इसे शान्त अवस्ता जीजरो वस्ता कहते हैं यह प्रक्रिया किसके अंत में होती है some dividing cells exit some dividing cell exit the cell cycle and enter vegetative inactive stage this is called quotient stage this process occurs at the end of अगर आप condition देखे तो बच्चो इस तरीके से अपने पास में cell cycle है यू G1 S G2 और यहाँ पर क्या गया M यह बच्चो यहाँ पर G1 phase है और G1 phase में अगर मालो बच्चो डिविजन नहीं करना है तो कौन सी phase है यहाँ पर आपके G1 अब G1 phase जो है वो किसके बाद में आ रही है अगर आप condition देखे देखे 26th number question के अंदर हम कह सकते हैं कि G1 phase जो है इसका मतलब यह है कि बच्चो cell डिविजन नहीं करना चारी है तो cell अगर S phase में एक बार आ गई तो इसको डिविजन करना ही पड़ेगा G1 phase में वो decision लेती है कि इधर चले या उधर चले उधर चले तो division करना ही पड़ेगा इधर चले तो division नहीं करना पड़ेगा तो बताओ G note में cell कहां से आती है G1 से आती है G1 phase एक वो phase है जहां एक cell decision लेती है निरिने करती है कि क्या करूँ इधर जाऊं या उधर जाऊं तो आशर आपका यहां पर कौन सा हो गया और तो option मतलब G1 phase आगे देखे बच्चो इसके बाद में next 27 के बाद 26 के बाद 27 सू के अंदर की कोशिकाओ में ग्लाइको प्रोटीन और ग्लाइको लिपिड के निर्मान का मुख्यस्तल कौन सा होगा विच इस दे इंपोर्टेंट साइट ओ फॉर्मेशन ओफ लाइको प्रोटेन ग्लाइको लिपिड तो बच पता है अपने को यू के नोटिक सेल है ग्लाइको प्रोटेन ग्लाइको लिपिड को मनाएगा गोलजी बढ़ाई बनाएगा next 28 this solution of the syneptionymal complex occurs during syneptionymal complex का विकटन होता है बच्चो syneptionymal complex का का काम है दोनों क्रोमोजोम को पास पास लेके आना जाइगोटीन में बनता यह पैकाइटीन में क्रोसिंग ओर हो गया अब यह दूर दूर जाना चाहते है तो दूर दूर जाने के लिए जो पास पास लेके आया था उसको काटना पड़ेगा तो दूर दूर जाना कौन सी stage में होता है diplotene में आंसर बचो कौन सा हो गया इसका समझ गए यह condition यहाँ पर 29 मैं इस देखो बचो वह question repeat हो गया न वह question हो गया अगर वह question हो गया तो हम बात पर ले कर चुके है बता हो जाइगोटीन के अंदर क्या होता है सिनेप्षिस होगा क्रोसिग और होगा diplotene में क्या होगा diac कि 29 के बाद 30 कि सूची वन और सूची दो को मिलाओ मैंस दर लिस्ट वन टू लिस्ट सेकिंड बच्छो एस फेज है वह बात बताओ एस फेज में क्या होगा डेने का रेप्लिकेशन होगा बच्छो इतने कोशन करने के बाद मैंने आपके जो कॉंसेप्ट वह बिल्ड अप कर आगे देखते हैं कोशन स्टेज क्या होता है कोशन स्टेज यहां पर होती है आप कह सकते हैं इनेक्टिव स्टेज को बोलेंगे जीवन अच्छा जीटू फेज और जीवन फेज प्रोटीन आर सिंतेसाइजड और इंटरवेल बिट्विन माइटोसिस एंड इनिसेशन ओफ तो ठीक है जीवन फेज दो नहीं सकता कोई दिकती है तो जीवन फेज कोंड सी है इंटरवेल बिट्विन माइटोसिस और इनिसेशन ओफ डिन एप्लिकेशन इसको आप जोड़ दो जीवन से बचोंगे तो आप इसकी मैचिंग करो तो बतावान स्टों सा ओ गया एवेमे गया 4 बस 2021 में जो बच्चो कोशन दिये गए थे वो बच्चो के लिए वर्दान थे आप एक ही मेचिंग कर लो बागी ओटमेटिक मेच चुझाएंगे अब देखते हैं हम जो भी सारी मेच करेंगे बच्चो बी में क्या गया 1 बच्चो क्या गया आप जी टू फेस में क्या गया 1 A में 4 B में 1 C में 3 तो बच्चो कर आप मेचिंग करो तो कौण सा आ गया, second option आ गया, देखो A में क्या है, A में बच्चो 4 है, यह राफ 4 B में क्या है, 1 C में 2 डी में क्या है थाट तो ठीक है कोई दिकत नहीं बच्छो आंसर बतो उसका कौण सा हो गया तू बस बच्छो मेचिंग ध्यामना के ऑप्शन दो फिर आप इससे चेक कर सकते को दिकत नहीं है अगे थाटीवन निम्नमैसे अड़ सुत्री विवाजन की किस सवस्ता में गुण सुत्र बिंदू का विवाजन होता है विच आप फॉलोइंग स्टेज ओफ मियोसेस इन्वोल डिविजन ऑफ सेंट्रो मियर तो बच्छो सेंट्रो मियर का डिविजन कौन सी फेस में होगा ए एनाफेस में याद करो एक क्रोमोजोम इस तरीके से होता है यह काइंटो कोर है इसको एक स्पिंडल फाइबर उपर पूल करता है एक स्पिंडल फाइबर नीचे पूल करता है नीचे खीषता है तो फिर आप क्या कहोगे कि सेंट्रो मेर में क्या हो जाएगी जब गुणसुत्र भिंदू गुणसुत्र की दो बराबर बुजाव के मद्य होता है तो यह क्या कलाता है वें दसेंट्रो मियर इस सिच्टेड इन दे मिडिल ओफ टु इक्वल आंस ओफ क्रोमोजोम दे क्रोमोजोम इस रिफार्ड एज देखो बचो टीलो सेंट्रिक में त और मेटासेंट्रिक में कहां पर होगा बिल्कुल बीच में होगा तो बताओ टू एक्वल आंस बनेगी नहीं बनेगी तो आंसे इसका कौन सा हो गया मेटासेंट्रिक हो गया 33 पादब कोशिकाओं में किसके द्वारा उत्परिवर्तन प्रेरित किया जाता है Muteations in Plant Cells can be induced by बिल्कुल देखो बचो यहां पर यह जो कोशन है वह आप कह सकते है अप्लिकेशन ओफ बोटनी का भी है और सेल बाइलोजी का भी है सेल डिविजन वगरा होता है सेल साइकल वगरा होता है तो बचो हम लोग गामा रेडिशन अगर डालते हैं तो उसे क्या होता है मुटेशन डेवलप हो जाता है 34 अर्शुत्री विवाजन के विशे में कौन सा खतन गलत है regarding meiosis which of the following statement is incorrect DNA replication occurs in S phase of meiosis second meiosis second के S phase में DNA replication होता है गलत स्टेटमेंट बचो S phase तो meiosis first में होता है meiosis second में कोई S phase नहीं परकरता pairing of homologous chromosomes and recombination occurs in meiosis first, बिल्कुल सही है pairing कहाँ पे होती है gigotene में, recombination कहाँ होता है, आप कहाँ सकते है pacotene में, four heploid cells are formed at the time of meiosis second, बिल्कुल सही है there are two stage in meiosis first and second, तो बताओ बच्चो इसका incorrect आपको पुछा गया था आज से बताओ कोड़ सह हो गया इसका, answer इसका हो गया first option which one of the following never occurs during mitotic cell division निमन में से कौन सी गटना, सुत्री विबाजन के दुरान कभी नहीं हुआ करती movement of centriole towards opposite pole centriole का opposite pole की तरफ जाना, तो आप कह सकते है बच्चो माइटोसिस में central opposite pole पर जाती है pairing of homologous chromosome ये बच्चो इस cancer है, ये mitosis में नहीं होता, बलकि कहा होता है meiosis में होता है coiling and condensation of chromatids विल्कुल सही है, प्रोफेस में होगा spindle fiber attached to kinetocore ये तो mitosis, meiosis दोनों में होता है तो बताओ, बच्चो माइटोसिस में कभी क्या नहीं होगा homologous chromosome के अंदर क्या नहीं होगी pairing वगरा नहीं होगी आगे देखतें इसके बाद में 46 अर्ध सुत्री विवाजन के दुरान समझात गुण सुत्रों पर पुनर योगजन गंतिकाओ का बनना किसे अभी लक्षित करता है बच्चो वह बात रिकॉंबिनेशन नोडिल बन रहा है इसका मतलब आप लो क्या कह रहे हो कि यहाँ पर बताओ बच्चो पर बच्चो क्रोसेस है वो आप कहा कराते हो वो आप कराते हो तो बताओ यहाँ बच्चो रिकॉंबिनेशन नोडिल क्यों बन रहा है यह पास-पास में आखरे ओवड़ेपिंग क्यों करना है तो आज से इसका हो गया second option 37 सूची 1 को सूची 2 से मिलाओ match list 1 with list 2 देखें metacentric chromosome आओ देखते हैं centromere situated close to the end forming one extremely short one extremely long बच्चो close to end end पर नहीं है अगर end पर होता तो आप इसको बोलतें tillocentric end के पास है तो एक्रोसेंट्रिक यह आप कहो गया बच्चो एक्रोसेंट्रिक centromere at terminal part टर्मिनल पर है तो इससे आप लोग क्या कहोगे tillocentric होगे तो beam ठीक है centromere in the middle forming two equal arm यह बच्चो यहाँ पर metacentric है metacentric में कहा होता है centromere बिल्कुल बीच में होता है centromere slightly away from the middle forming one shorter arm and one longer arm अगर middle के थोड़ा सा दूर है तो आप इससे कहोगे some metacentric तो बताओ बच्चो ए में क्या हो गया 3 a में हो गया 3 b में क्या हो गया 1 c में क्या हो गया 4 d में क्या हो गया 2 देख लिजी आंसर इसका हो गया कौन सा option fourth option next इसके बाद 38 in meiosis crossing over and exchange of genetic material between homologous chromosome are catalyzed by the enzyme अगर बच्चो genetic material का आपको crossing over कराना है तो बताओ crossing over के लिए कौन सा एंजाइम चीह होता है अपने को recombinase याद अपना recombinase जो होता है यह आपके पास में एक ऐसा enzyme है जो आपको चीह कौन सी फेस के अंदर प्रकाइटीन के अंदर क्या करने के बच्चो आपके सकते हैं crossing over करने के लिए यह यहाँ पर condition है इसके बाद next question number 39 अर्द सुत्री विवाजन की कौन सी अवस्ता अर्द सुत्री विवाजन की कौन सी अवस्ता कुछ कशरू की प्राणियों के अंदको में महीनों या वर्सों में संपन होती है which stage of meiosis can last for months or years in the oocyte of some whitey breads यह बच्चो लाए दा NCRT की कि आप कह सकते हैं कि डिपलोटीन जो वा करती है यह बच्चो डिपलोटीन कुछ एनिमल्स वगरा के अंदर मन से यर तक ही हो सकती है जैसे बच्चो फिमेल जो होती है अगर हुमन की बात करूँ तो हुमन में क्या होता है कि जो बच्चो एक वगरा होते हैं इसके बनने की प्रोसेस एम्रियोनिक फोम में हो जाती है फिर जब वो फिमेल 12-13 साल की होती है या 14 साल की होती है तब बच्चो उस प्रोसेस को कंटीनु किया जाता है तो वो डिपलोटीन के अंदर 12-13 साल की होगी फेज इस इसके बाद नेक्स बच्चो कोशन नमबर यहां पर आपके पास में है फोटी आइडेंटिफाई दे करेक्ट सिक्वेंस ओफ इवेंड्स दूरिंग प्रोफेज फर्स्ट ओफ मियोसिस की बात करनी है अर्शुत्री विवाजन की पूर्वा वस्ता फर्स्ट के दूरान होने वाली गटनाओं के सही करम को पैचानी है सिनेप्सिस ओफ हमो लोगोस क्रोमोजोम बिल्कुल यह जो बच्चों सिनेप्सिस की प्रोसेस है यह होती है जाइगोटिन किस में आता है प्रोफेज फर्स्ट में आता है क्रोमोजोम बिकम ग्रेजुली विजिबल अंडर माइक्रोस्कोप क्रोमोजोम अगरा जो है वो बच्छो माइक्रोस्कोप के अंदर आपके सकते हो विजिबल हो जाते हैं अब सुने बड़े धांसे क्रोमोजोम विजिबल कम होते हैं जब कंडेंसेशन की जो बच्छो प्रो से नों सिष्टर क्रोमे टिट्स ओफ होमो्मोसोम tub विविज बया कि बीच में क्या होते हैं प्रूलो यह ग्रमोजुम ये को बचल शिश्टर हो गए तो बता वी इन यह कब होता है डिपलोटीन में होता है तो बचो सारे के सारे जो आप कह सकते एवेंट जो है वो मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेश फर्स्ट से क्या है तो आंसर बचो यहां पर हो गया सारे मतलब option कौन सा हो गया थर्ड हो गया कोशन नंबर 41 एक विशिष्ट लक्षन युगली नहीं युगली एक विशिष्ट लक्षन युगली अत्वा चतुष्क निर्मान किस तरण में प्रेक्षित होता है बाइवेलेंट और टेट्राड यहां बचो आएका और हना बाइवेलेंट और टेट्राड फोर्मेशन इस एक टेट्रिक फीचर ऑब्सर्वड दूरिंग देखो बच्छो बाइवेलेंट का बनना इसका मतलब होता है हमों लोगोस्त्रोम का पेर बनना और बताओ पेर कौन सी फेस में बनता है जाइगोटीन के अंदर बनता है ठीक है और जाइगोटीन के अंदर क्या होता है यह जाइगोटीन जाइगोटीन में क्याज मेटा नहीं बनते यह तो डिपलोटीन के अंदर बनता है सिनेप्टोनिमल कॉंपलेक्स बनता है दोनों क्रोमोजों को बच्छो पास पास लाने के लिए बता हो उनके बीच में प्रोटीन से क्या बनता है स question number 42 मद्यावस्ता के बारे में कौन सा खतन गलत है with respect to metaphase which of the following statement is incorrect ये बचो question reneet 2022 में आया था with respect to metaphase which is incorrect metaphase chromosome are made up of four sister chromatids held together by centromere मेटाफेस में क्रोमोजोम ऐसा होता है ये आपके सामने किसका क्रोमोजोम है मेटाफेस का क्रोमोजोम है और मेटाफेस में जो क्रोमोजोम आप देख रहे हो ये क्रोमोजोम एक क्रोमेटिड है रहा एक क्रोमेटिड ये रहा बताओ कितने क्रोमेटिट से बनता है दो से बनता है ये कितना बोल रहा है ससुरा चार गलत स्टेटमेंट हो गया क्रोमोजोम्स लाई एट दा एक्वेटर ओफ दे सेल बिल्कुल ये सही है मेटाफेज में जो बच्चो सेल वा करती है उस सेल के अंदर अगर आप कंडिशन देखे तो बिल्कुल देखो बच्चो एक्वेटर में यहाँ पर कोण आ जाएंगे आप कैसकते हो एक रोमोजोम आ जाएंगे एक्वेटर की उपर आ जाएंगे ये अपने सामने कंडिशन है Complete Disintegration of Nuclear Envelope Take Place हाँ यह आप कहसकते हो कि बच्चो मेटषेस का मतलब है और प्रोफेस अलागया इसका मतलब जो नुकलिर मेंब्रेन मगरा है जो नुकलियस है जो ए-r है जो गोलजी बोडी है जो कि बच्चो Disappear हो जाते हैं वो हो गए अगर मेट़ज है तो बच्चो 99% नहीं वो 100% क्या हो गए हो गए क्रोमोजोंस आर हाइली कंडेज़्ट अगर आप इसकी बास देखे क्रोमोजोंस आर हाइली कंडेज़्ट बच्चो प्रोंटेज़् जो वाकड़ती है इस प्रोंटेज़् के अंदर स्कूधार करोमेटिन इसका मेन गया था कर स्वार्ड है यह को मेटन फाइबर इस ट्राइब हैंटू क्रोमोजॉम जो हर तो अब प्रोफेस के बाद सब मेटाफिय को तो बताो मेटाफिय में क्या होगा क्रोमोजोय होगा कि इसमें कि जो बच्चो प्रोफेस में पुरी हो गी थी अगर मेटाफेस है तो मालो बच्चो बाइचांस कोई एक आदा परसेंट थोड़ा सा कंडेसेशन बचा हुआ होगा तो बच्चो वह भी यहां पर क्या हो जाएगा पूरा हो जाएगा तो इस बात कि सेल साइकल और सेब बारे में हमने सारे कोश्ण कषेसे पडा है और उम्मीद करता हूं के अदो कि आपने और आपने जिन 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 आप्शन को देखा है बत्चों वह हैं आपके और वह एं तो अच्छे से एक्जाम देना है एक्जाम को बच्चो फोड़ के आना है अभी नहीं तो कभी नहीं जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं थैंक्यू